नमस्ते, मैं शोभा राव। वकालत तो पूरी की और पेशे से सॉफ्ट स्किल्स Trainer बन गई। बहुत सारे कंपनियों और कॉलेजेस में ट्रेनिंग वर्कशॉप्स दे चुकी हूँ। मेरी स्माइल मेकर्स ट्रेनिंग प्रोजेक्ट की विजन है कि हम सब स्माइल मेकर्स के दुनिया में रहें। जी हाँ, स्माइल, चाहे कोई भी स्थिति हो, और स्माइल्स बांटते रहें। मैं एक कंटेंट राइटर हूँ और अमेज़न की best selling book journey of a corporate mentor की लेखिका भी। भारत और विदेश में खूब जगह घूमने या रहने के बाद मैं लगभग दो साल पहले अपने मूल स्थान Mangaluru को वापस आ गई। मैं आप लोगों को हमारे अनोखे खूबसूरत Mangaluru के बारे में बताना ही नहीं, लेकिन प्रेरित भी करना चाहती हूँ। तो आइए, mangalore में आपका स्वागत है। हमारा शहर Mangaluru एक निराला शहर है जिसे नौ अलग अलग नामों से जाना जाता है। संस्कृत ग्रंथों में इस प्राचीन स्थान को मंजारुन कहते थे। पहले शताब्दी के यूरोपीय व्यापारी इसे मगनूर कहते थे। अरब व्यापारियों की वंशज जो आज ब्यारी मुस्लिम भाषा बोलते हैं, इसे माइकला कहते हैं। इंग्लिश भाषा में mangalore, कन्नड़ा भाषा में Mangaluru, कोंकणी भाषा में कोडियल, तुलु भाषा में कुडला, मलयालम भाषा में मंगलापुरम, हविका भाषा में कोडियाला भी पुकारा जाता है। Mangaluru परिवहन के सभी साधनों से बहुत अच्छे से जुड़ा है। यदि आप हवाई जहाज से आ रहे हैं तो देखें कैसे पायलट बजपे पहाड़ी के ऊपर टेबल टॉप रनवे हवाई अड्डे पर कुशलतापूर्वक लैंड करता है। Mangalore की ओर पहाड़ियों के बीच में ड्राइव करने का तो अपना ही मजा है। पश्चिमी घाट के हरियाली, घने घने जंगल, चमकीले धान के खेत, धाराएं, झरने, नारियल और ताड़ के पेड़, सुपारी, कॉफी, काजू या रबर के बागान सभी का खूब आनंद ले सकते हैं। Mangaluru रेलवे स्टेशन पुराने विश्व का आकर्षण है जो भारत के प्रमुख शहरों से बाखूबी जुड़ा है। विशेष रूप से ओपन एयर विस्टाडोम कोच की यात्रा करना कभी ना भूलें। आप Mangaluru के बंदर में विशाल अंतर्राष्ट्रीय क्रूज जहाज में भी आ सकते हैं, या फिर आप शीतल नदी पे बैकवाटर बोटिंग का आनंद ले सकते हैं।
मंगला देवी मंदिर के नाम से इस शहर का नाम Mangaluru पड़ा। Mangaluru एक अनोखा शहर है जहां तो एक तरफ पश्चिमी घाट और दूसरी ओर अरब सागर है और बीच में गुरपुर और नेत्रावती नदियां बहती है। भारत में शायद ही कोई ऐसा शहर होगा जहां बीचेस, रिवर्स, माउंटेन्स और वैलीज सब एक साथ निवास करते हैं। यहाँ के सिटी सेंटर या शहर केंद्र को हम्पनकट्टा के नाम से जाना जाता है। प्राचीन काल में अप्पन्ना नामक व्यक्ति थके हुए यात्रियों का स्वागत एक कुएं के पानी और गुड़ से करता था। हाल ही में इस कुएं को सड़क मरम्मत में निकाल दिया गया। हम्पनकट्टा एक भीड़ भाड़ वाला इलाका है। ये एक व्यावसायिक केंद्र है जहां टाउन हॉल, नेहरू मैदान, घंटाघर, सरकार निगम, सार्वजनिक योग्यता कार्यालय, मॉल, होटल, अस्पताल, शिक्षा संस्थान, शॉपिंग और ऑफिस कॉम्प्लेक्स भी है। ये जिला पांच नेशनलाइज्ड बैंक्स का उद्गम स्थल है। Mangalore में बेहतरीन एजुकेशनल और मेडिकल सुविधाएं भी हैं। मनोरंजन और मौज मस्ती के लिए आप Mangalore के बेमिसाल बीचेस तन्नीरबावी और पणंबूर आ सकते हैं। आप समुद्र में वाटर एडवेंचर स्पोर्ट्स भी कर सकते हैं।
Mangaluru के इतिहास देखें तो उस समय के स्थानीय राजवंशों जैसे अलुपास, नायकास या चौटास का शासन था। पंद्रहवीं शताब्दी तक ये तुलुनाडु क्षेत्र विजयनगर साम्राज्य का हिस्सा था। उसके बाद पोर्चुगीज व्यापारी बन के आए और फिर वे तट के शासक बन गए।
क्या आपने इतिहास के किताबों में Mangalore की रानी अब्बक्का के बारे में पढ़ा है? चार दशकों तक ये चौटा कुल की बहादुर रानी ने पोर्चुगीज के खिलाफ बार बार युद्ध किया था। यह पहली भारतीय महिला स्वतंत्रता सेनानी है जो विदेश शासन के खिलाफ मजबूती से खड़ी रही। इनके सम्मान में इनकी मूर्ति उल्लाल में देख सकते और वहां के दरगाह भी। Mangalore एक महत्वपूर्ण नौसैनिक अड्डा बन गया था और पुनः कब्जा करने के लिए कई लड़ाइयाँ लड़ी गई। Mangaluru किले का एकमात्र अवशेष अब सुल्तान बत्तेरी नामक वॉच टावर है। इसका निर्माण टीपू सुल्तान ने तोपखाने को स्टोर करने के लिए किया था। प्रारंभ में Mangaluru मद्रास प्रेसिडेंसी का एक हिस्सा था और स्वतंत्रता आंदोलन के बाद इसे मैसूर राज्य के साथ एकीकृत किया गया था और अब यह दक्षिण कन्नड़ा जिले का मुख्यालय है और कर्नाटक के स्मार्ट सिटी मिशन का एक हिस्सा है। Mangaluru में धार्मिक पर्यटन एक बड़ा आकर्षण है, जहां त्योहारों को बड़ी भक्ति, धूमधाम और महिमा के साथ मनाया जाता है। पौराणिक इतिहास के अनुसार भगवान परशुरामा ने समुद्र से तुलुनाडु तट को मूल रूप से वापस पाया था। Mangalore के विशाल खदरी मंदिर में उन्होंने भगवान शिवजी की आराधना की थी। ये एक ही ऐसे मंदिर होगा जहाँ पानी की टंकी मंदिर से ऊपर स्थित है।
यहाँ भगवान मंजुनाथेश्वर की बहुत प्राचीन अद्भुत मूर्ति है। क्योंकि शुरुआत में ये नागों का स्थान था, इसलिए mangalore में आज भी सर्प पूजा का बहुत महत्व है। यहाँ पवित्र वृक्ष के नीचे नागबना की प्रार्थना होती है और कुडुपु या कुक्के सुब्रमण्यम जैसे नाग मंदिर को बहुत शक्तिशाली माना जाता है। नागमंडला जैसे विशेष सर्प पूजा समारोह को देखने एक कभी ना भूलने वाली अनुभव है। mangalore क्षेत्र में लगभग हर नुक्कड़ पर कई छोटे या बड़े मंदिर हैं जो भक्तों को आकर्षित करते हैं, जैसे शरवु मंदिर या सोमेश्वर के तट मंदिर। एक विशिष्ट मंगलूरी शैली के मंदिर की विशेषताएं उत्तर भारतीय शैली के मंदिर से बहुत अलग है, जैसे परिधि की दीवार और आंगन, भक्ति मार्ग, प्रकाश स्तंभ, ध्वज स्तंभ, बलि के पत्थर, खटगरे और कलश के साथ मुख्य गोपुरम के नीचे मूर्तियां। उत्सव के दिनों में मंदिर की मूर्तियां को पालकी या रथों में ले जाया जाता है और बहुत धूमधाम से संगीत और भक्ति के गीतों से पूरा स्थान मनोरंजन में डूब जाता है। ज्यादातर लोगों को mangalore के भव्य नवरात्रि समारोह के बारे में कम जानकारी है। आखिरी दिन पूरे शहर में कुदरौली के गोकर्णाथेश्वर मंदिर या कार स्ट्रीट के वेंकटेश्वर मंदिर या बोलार के मंगला देवी मंदिर से दिन और रात तक जुलूस निकाले जाते हैं। उत्सव की रंगीन स्ट्रीट लाइट और गाने, कई टैबलोस, लाइव इंस्ट्रूमेंटल संगीत, आतिशबाजी, वेशभूषा में स्थानीय लोग, भीड़ की भक्ति के साथ mangalore दशहरा जुलूस को एक अनोखा अविस्मरणीय अनुभव बनाते हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों के शरीर पर बाघ का चित्रकला देखे और फुल एनर्जी वाले टाइगर डांस भी बहुत मशहूर है। देवी की मूर्तियां अंतिम रात को mangalore के आसपास के प्राचीन तालाबों में विसर्जित हो जाती है। क्या आप जानते हैं कि वर्ल्ड फेमस सुगंधित mangalore चमेली के फूल मंदिरों के बाहर मुख्य रूप से ईसाइयों द्वारा बेचे जाते हैं? ईसाई शादी के रोज समारोह या मदर मैरी त्योहार का जुलूस हिंदू संस्कृति से काफी मिलते जुलते हैं। mangalore के कई क्रिश्चियन परिवारों ने कई पीढ़ियों से अपने मूल हिंदू उपनाम को बरकरार रखा है, जैसे लोबो प्रभु या सल्दाना शेठ। mangalore में अद्भुत चर्च है, जैसे रोसारियो चर्च या मिलाग्रस चर्च। जेसुइट द्वारा अलोयसियस संग्रहालय या अलोयसियस चैपल के इंटीरियर का फ्रेस्को पेंटिंग एक आश्चर्यजनक दृश्य है। बेसल मिशन ने इस क्षेत्र में पहला प्रिंटिंग प्रेस शुरू किया था। mangalore के विकास में मिशनरीज का बहुत बड़ा हाथ है। इन्होंने शिक्षा या उद्योग जैसे टाइल बनाने, कॉफ़ी क्योरिंग, होम्योपैथी आदि के क्षेत्र में बहुत योगदान दिया।
Mangaluru के लोग आमतौर पर सादे स्वभाव के होते हैं और वे शहर को साफ रखते हैं। mangalore के मशहूर खदरी बागान का आनंद लीजिए। समय हो तो पिलिकुला निसर्ग धामा भी देखें, जहां आप एक टूरिस्ट के रूप में गार्डन्स, चिड़ियाघर, झील, तारामंडल और विज्ञान केंद्र का दर्शन कर सकते हैं। आपको आर्टिसंस विलेज जरूर जाना चाहिए, जो शिल्पकार के पुराने कौशल को जीवित रखता है। वे हैंडलूम के कपड़े, कारपेंट्री का कला, बैम्बू के वस्तुएं, मिट्टी के बर्तन, लोहार के वस्तुएं, पत्थर की वस्तुएं, खाने की चीज़ें आदि जैसे विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन करते हैं। गुत्तु मने की यात्रा करना ना भूलिए, जो बंट्स के ओरिजिनल कम्युनिटी घरों का स्वरूप है। आपको Mangaluru में इस्तेमाल होने वाले पारंपरिक घरेलू सामानों का अंदाज़ा हो जाएगा, जहां जॉइंट फैमिलीज में रहना एक आम बात थी। Mangaluru की शांत गलियों में घूमने से आपको ये देखने का मौका मिलेगा कि कैसे आधुनिक अपार्टमेंट्स और प्राचीन घर एक दूसरे के अगल बगल में मौजूद है। हाँ, स्वादिष्ट भोजन खाना Mangaluru के लोगों की एक उत्साही खोज है। चाहे आप वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन, Mangaluru के खाने पकाने के विभिन्न तरीके और अनोखी विधि आपको चकित कर देगी। Mangalore के स्थानीय होटलों में विभिन्न प्रकार के चावल के आइटम्स नाश्ते पे मिलेंगे, जैसे मूड़े, खुट्टिगे, खकड़ी इडली, पुंडी, नेयप्पा, शामिगे, नीर डोसे, सज्जिगे बजिल, दही पोहा, पत्रोड़े, कटहल गट्टी या आपम। तीन लेयर वाली कल्लड़ का चाय या फिल्टर कॉफ़ी देखने और पीने के लिए एक ट्रीट है। अगर आप शौकीन हैं तो यहाँ के शानदार टॉडी बास का आनंद ज़रूर ले। यदि आप मांसाहारी हैं तो फिश करी और उबले हुए चावल, शेलफिश, मरवई सुक्का, फिश पुली मुंची, खाने फिश फ्राई, ड्राई फिश या झींगे की चटनी, चिकन घी रोस्ट के साथ खोरी रोटी, पोक उरवाल और बहुत कुछ खा सकते हैं। और अगर आप शाकाहारी हैं तो यहाँ की स्वादिष्ट शाकाहारी थाली ब्राह्मण या कोंकणी शैली में मिलता है। इसमें चावल, सब्जी, रसम, सांबार या गसी होता है। काशी हलवा, रागी मन्नी, होलिगे और पायसम जैसे स्थानीय मिठाइयाँ ज़रूर आजमाएं। आपको आइडियल आइसक्रीम पार्लर ज़रूर जाना चाहिए और उनका सिग्नेचर गड़बड़ आइसक्रीम या पान आइसक्रीम ज़रूर ट्राई करना चाहिए। Mangaluru वासी अपने शाम के नाश्ते में गोली बजे, केला पूड़ी, बिस्कुट रोटी, Mangalore बन या कंटीला फ्राई जैसे आइटम्स खाते हैं। Mangaluru के लोगों के पसंदीदा स्ट्रीट फूड को चरमुरी कहलाते हैं, जो भेलपूरी से बिल्कुल अलग है। अगर आप क्लब्स के शौकीन हैं तो Mangalore में कई बेहतरीन क्लब्स हैं जो आप मेंबर्स के साथ विजिट कर सकते हैं।
Mangaluru के लोगों ने अपने समुदाय के अनूठे रीति रिवाजों को और कल्चर को मजबूती से बरकरार रखा है। वे कंबड़ा नामक प्राचीन खेल को पूरा उत्साह के साथ देखते हैं, जहां कीचड़ वाली पटरियों पर भैंसों का दौड़ होता है। हर तरफ जय जयकार लगाने वाले उत्साही मुर्गा लड़ाई का भी आनंद लेते हैं। Mangaluru के घरों में चन्ने मन्ने जैसे पुराने बोर्ड गेम्स आज भी पाए जाते हैं और यहाँ पर लोग यक्षगाना नामक एक फोक आर्ट के प्रदर्शन को देखने के लिए पूरी रात जागते हैं। यहाँ के कलाकार अपना मेकअप और वेशभूषण खुद करते हैं।
Mangaluru की वन भूमि के कई मूल निवासी समुदाय अब भी है, जैसे मोगवीरा मछुआरे, बंठ योद्धा, बिल्लव शिकारी, जैन प्रशासक या कोरगा आदिवासी। स्थानीय आत्माओं को खुश करने के लिए वे अब भी एक अनोखी धार्मिक पूजा का पालन करते हैं।
भूतकोला उत्सव नामक अनुष्ठान के दौरान एक अभिनयकर्ता ताड़ के पत्ते के स्कर्ट, पूरा मेकअप, मास्क और पायल के साथ एक लंबा चौड़ा पोशाक पहनता है। वह पारंपरिक संगीत और पारदाना नामक गीतों के संगत के साथ साथ एक सनक सी सवार हो जाता है, आत्माओं को बुलाया जाता है और सवालों का जवाब भी देता है। एक पटाखा शो आमतौर पर एक मुस्लिम परिवार के सदस्य द्वारा लगाया जाता है। ये मंगलोरियों के बीच कम्युनल हार्मनी का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है।
ब्यारीस Mangalore के शुरुआती मुस्लिम समुदाय में से एक है। बंदर की पहली सदी की जुम्मा मस्जिद को देश की सबसे पुरानी मस्जिद में से एक माना जाता है। ब्यारी महिलाएं भारी आभूषण पहनने के शौकीन होते हैं और पुरुष आमतौर पर समुद्री भोजन, लकड़ी या मसालों के व्यापारी होते हैं। ब्यारी मुस्लिम्स के अपने विशिष्ट रीति रिवाज है जो अरब और तुलु दोनों संस्कृतियों का मिश्रण है।
Mangaluru के मौसम काफ़ी गर्म होता है या फिर ज़ोरदार बारिश। यहाँ के लोग दिन की शुरुआत जल्दी करते हैं। आप बंदर में मछली पकड़ने की हलचल देख सकते हैं या फूलों के बाजार में फूलों के महक का आनंद ले सकते हैं। यहाँ की स्थानीय विशेषताओं का शॉपिंग कीजिए। तांबे या पीतल के वस्तुएं, पूजा के वस्तुएं, डिंकी लड्डू, गेहूं के हलवा, कटहल या आम के वस्तुएं, स्थानीय नमकीन, ताड़ के गुड़, मसाले, आचार या कोरी रोटी खरीद सकते हैं। महिलाओं के लिए साड़ी या गहनों की कई भिन्न प्रकार की दुकानें हैं। आप Mangaluru के आसपास के कई नेचुरोपैथी और आयुर्वेदिक सेंटर्स में जाकर डिटॉक्स प्रोग्राम कर सकते हैं और तन, मन और आत्मा से पूरा शांति पा सकते हैं।
आप नेचर के अनुभव के लिए mangalore के आसपास यात्राएं कर सकते हैं, जैसे दिरुपू झरने या जमलाबाद फोर्ट पर ट्रैकिंग। आप बंटवाल के तुलु संग्रहालय में लोकल कल्चर के बारे में दिलचस्प ज्ञान ले सकते हैं। आप खापू बीच में स्नॉर्कलिंग या स्कूबा डाइविंग जैसे वाटर एडवेंचर स्पोर्ट्स का आनंद ले सकते हैं। आप पोलली, कटील या धर्मस्थला जैसे बहुत से पवित्र प्राचीन मंदिरों के दर्शन कर सकते हैं। आप मूडबिद्री या कार्कला में जैन बसरियों और विशाल गोमटेश्वर का मूर्तियों का दर्शन कर सकते हैं।
आशा करती हूँ कि ये हमारा छोटा सा कदम mangalore की एक झलक की ओर आपको ज़रूर आकर्षित करेगा। यहाँ प्राचीन संस्कृति के साथ साथ आपको आधुनिक सुविधाओं का पूरा मिश्रण मिलता है। हमारे Mangaluru की यात्रा अवश्य करें और जी को लुभा देने वाली जीवन भर की यादें समेट ले जाए। धन्यवाद।